नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और बात करेंगे RELIANCE POWER STOCK के बारे में। RELIANCE POWER को तो मैं काफ़ी पहले से बुलिश व्यूज आपके साथ शेयर कर रहा हूं और 34 के लेवल से आज बोर्ड की बैठक होनी थी, वो हो चुकी है फंड रेज को लेकर के। तो क्या बैठक हुई और आगे का क्या ट्रेंड है इसको समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। यहां देखें लगभग 4200 करोड़ जो फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड है उसके थ्रू 5% पर एनएम पे अनसिक्योर्ड बॉन्ड कंपनी इशू करेगी। इसके अलावा एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन के थ्रू भी कंपनी fund raise करते हुए दिख सकती है, जहां, अ, स्वीट इक्विटी या एम्प्लॉय बेनिफिट, अ, एम्प्लॉय को दिया जाता है इक्विटी के थ्रू। और इससे पहले हमने देखा कि भूटान से कंपनी को 1270 मेगावाट का एक बड़ा हाइड्रो और सोलर के दोनों के कंबाइंड ऑर्डर कंपनी को मिलते हुए दिखे हैं। यहाँ देखेंगे ये भी एक बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिला और रिसेंट की डिलीवरी तो बेटर है ही, इवन ट्रेंड बेटर कर रहा है और तब बेटर कर रहा है जब बाजार में पूरा हाईली सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। और RELIANCE POWER के मैं मंथली टाइम फ्रेम को चाहूंगा कि अगर एक बार और आपके साथ और दिखाऊं कि ये लेवल ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है, 46 हमारा एसएल है जिसको आप ट्रेल कर सकते हैं और ऊपर अपने को 6582 जैसा लेवल एक्सपेक्ट किया जा सकता है। जो ऑलरेडी इन्वेस्टर हैं ठीक है, फ्रेश।